हेलो मेरे दोस्तों, मैं राहुल और स्वागत है आप लोगों का आपके अपने यूट्यूब चैनल RK Centre पे। दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग एक ऐसे क्वेश्चंस को डील करने वाले हैं जो कि आपके एग्जामिनेशन के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए जानते हैं कि क्वेश्चन क्या है। देखिए अगर दोस्तों अगर क्वेश्चंस की बात करें तो क्वेश्चन आपका इस प्रकार से पूछा गया है कि 1947 के भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम का वर्णन करें। आखिर 1947 में जो भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम लाया गया था उसके बारे में बताना है कि ये क्या अधिनियम है, है ना। ये अधिनियम के तहत में किन बातों पे चर्चा किया गया था और किस बातों के बारे में बताया गया था इसमें, ठीक है, उसके बारे में बताना है। तो दोस्तों बिल्कुल इजी सा लैंग्वेज में हम, हम लोग इसको जानने का प्रयास करते हैं कि आखिर ये जो अधिनियम लाया गया 1947 का जो अधिनियम है उसके तहत किन बातों को बताया गया, ठीक है। और आपको बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है क्योंकि इसका PDF भी आपको मिलने वाला है। तो PDF आपको कहाँ मिलेगा दोस्तों, Teligram group में मिलेगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। उसके साथ साथ आपको बीबीयू और BBMQ Semester 6 के नोट्स चाहिए होंगे, ठीक है, या तो VVI question चाहिए होंगे तो उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, वहाँ से आप लोग सारे VVI questions देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग ये ये क्वेश्चंस को जो है ना शॉर्ट में जानने का प्रयास करते हैं। शॉर्ट वाला कहानी होता है ना, शॉर्ट के कहानी के ऐसे को जानने का प्रयास करते हैं, उसके बाद हम लोग ये क्वेश्चंस पे आएंगे, ठीक है। देखिए हुआ क्या था दोस्तों कि जिसमें प्रथम विश्व युद्ध हुआ था, जिसमें प्रथम विश्व युद्ध हुआ था उसमें क्या हुआ था, अंग्रेज जो है ना हम भारतीयों को आश्वासन दिए थे, ठीक है। आश्वासन क्या दिए थे कि तुम अभी चलो, मतलब मेरे साथ चलो युद्ध में लड़ने के लिए, और युद्ध खत्म होने के बाद, जिसमें प्रथम विश्व युद्ध हो रहा था, ठीक है, तो प्रथम विश्व युद्ध में जो है ना हम भारतीयों को ले जाया गया था अंग्रेजों के द्वारा, क्योंकि हम भारतीय क्या थे, अंग्रेजों के गुलाम थे। तो अंग्रेजों के द्वारा ये आश्वासन दिया गया भारतीयों को कि अभी तुम लोग चलो और मेरा साथ दो, जैसे मैं ये युद्ध जीत जाऊंगा वैसे क्या कर दूंगा, भारत को आज़ाद कर दूंगा, ठीक है। तो हम भारत के लोग क्या थे, पागल थे। पागल का मतलब क्या है, नादान थे, ठीक है। हम लोग क्या किए, अंग्रेजों का साथ दे दिए, ठीक है, अंग्रेजों का साथ दे दिए। और जैसे ही अंग्रेजों का जीत हुआ उन लोग क्या कर दिया, मतलब अपने बात से हट गया, ठीक है। बोल कौन है तू लोग, जानते ही नहीं है तू लोग को, कौन, अंग्रेज। मीन्स अपने बात से वो मुकर गया, ठीक है। वो बोला था कि हम तुमको क्या कर देंगे, हम भारत को आज़ाद कर देंगे, लेकिन वो ये बात से ही मुकर गया, वो हम लोग को पहचानने से ही इनकार कर दिया कि हम ये बात बोले भी थे सो, ठीक है। अब क्या हुआ कि फिर से जब द्वितीय विश्व युद्ध हुआ, फिर से जब द्वितीय विश्व युद्ध हुआ तो द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान भी क्या हुआ, जब वो अंग्रेजों को मीन्स जब ब्रिटिश सरकार को मदद की जरूरत पड़ी तो वो क्या करते हैं, भारतीयों से मदद मांगते हैं। भारतीयों से क्या करते हैं, मदद मांगते हैं, ठीक है। और भारतीयों से जब मदद मांगते हैं ना, तब भारतीयों को आ जाता है अरे ये तो प्रथम विश्व युद्ध के ऐसा करेगा, अभी तो हम लोग का मदद ले लेगा, उसके बाद क्या करेगा, फिर से हम लोग को बोलेगा कि हम लोग को पहचानते ही नहीं है, है ना। इसलिए हम भारतीयों ने क्या किया, मतलब भारत के लोगों ने मना कर दिया, ठीक है, कि हम युद्ध लड़ेंगे नहीं। मीन्स अर्थात हम लोग सीधा शब्दों में कहें तो हम लोग भारतीय जो है ना, ब्रिटिशों का मीन्स अंग्रेजों का साथ देने से मना कर दिए, ठीक है। अब जैसे ही साथ देने से मना कर दिए तो युद्ध में जो है ना, देखिए उधर तो ब्रिटेन जो था युद्ध में फंसा हुआ था, ठीक है। और इधर हम भारतीय लोग क्या कर सोचने लगे कि चलो जब तक वो युद्ध में फंसा हुआ है तब तक हम लोग क्या करते हैं, हम भारत को आज़ाद करने का भरसक प्रयास करते हैं। और यहाँ के जनता जो है ना विरोध पे उतरने लगी, यहाँ के जनता क्या हो गई, विरोध पे उतरने लगी, यहाँ पे दंगे फसाद होने लगे, ठीक है। और जैसे वहाँ पे द्वितीय विश्व युद्ध जीता गया, जैसे द्वितीय विश्व युद्ध खत्म हुआ, ठीक है, तब वहाँ के अंग्रेजों को लगने लगा ना, तब अंग्रेजों को लगने लगा कि अब भारतीय शांत बैठने वाले नहीं हैं, हो सकता है तो भारतीय लोग जो है ना हम लोगों को भी मार डालेंगे, तो यहाँ से क्या करना पड़ेगा, मतलब खाली करके ही जाना ठीक रहेगा। मीन्स अब उन लोगों को लगा ना कि अब हम लोग भारत को ज़्यादा दिन तक कब्जे में रख सकते नहीं है, भारत को क्या करना पड़ेगा, आज़ाद करना पड़ेगा, ठीक है। अब जैसे उन लोगों को ऐसा लगा तो उन लोगों ने क्या कहा कि चलो ठीक है, हम क्या करते हैं, भारत को आज़ाद करते हैं। वहाँ का जो प्रधानमंत्री था क्लीमेंट एटली, वो क्या करता है, वो बोलता है कि हम क्या कर देंगे, भारत को आज़ाद कर देंगे, ठीक है। लेकिन देखिए जब वो, वो कहते हैं ना कि भारत को आज़ाद कर देंगे, तब यहाँ पे क्या होता है, यहाँ तक तो ठीक था कि भारत को आज़ाद कर देंगे, ठीक है, लेकिन यहाँ पे जो मुस्लिम संप्रदाय के लोग थे, मुस्लिम संप्रदाय के लोग थे, वो जो है ना ये बात पर विरोध करते हैं कि हम लोगों को क्या चाहिए, एक नया राष्ट्र चाहिए। देखिए यहाँ पे अंग्रेज क्या बोले थे कि हम भारत को आज़ाद कर देंगे, ठीक है, लेकिन अब, अब, अब अंग्रेज जो है ना खुद से डिसीजन में फंस गए, ठीक है, कि अब करना क्या है हम लोगों को, ठीक है, क्योंकि यहाँ के जो मुस्लिम संप्रदाय के जो लोग थे उन लोगों का मांग था कि हम लोगों को भारत में रहना नहीं है, हम लोगों को एक स्वतंत्र राष्ट्र चाहिए, है ना। तो यही अधिनियम के द्वारा उन्नीस सौ सैंतालीस के भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम के द्वारा भारत को दो टुकड़ों में बांटा गया था, हिंदुओं के लिए हिंदुस्तान और इस्लामों के लिए पाकिस्तान, ठीक है। तो इसी को हम लोग जो है उन्नीस सौ सैंतालीस के भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों कि शॉर्ट स्टोरी आपको समझ में आ गया होगा। अगर ये आपको शॉर्ट स्टोरी समझ में आ गया होगा ना तो समझ लीजिए कि आपको पूरा कहानी जो है ना ये आपको ऐसे ही लिख दीजिएगा आप, ठीक है। लेकिन देखिए फिर भी आपको देखने की जरूरत है कि आप कैसे लिखिएगा वहाँ पे। तो सबसे पहले आपको स्टार्ट करना है भूमिका से। भूमिका में क्या लिखना है कि उन्नीस सौ सैंतालीस का भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम एक ऐसा ऐतिहासिक कानून था। मैं उन्नीस सौ सैंतालीस का भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम जो था ना एक ऐसा ऐतिहासिक कानून था जिसने, जिसके कारण जो है ना दो नए स्वतंत्र राष्ट्र की स्थापना हुई थी। जिसके कारण क्या हुआ था, दो स्वतंत्र राष्ट्र की स्थापना हुआ था, भारत और पाकिस्तान। ये आपको भूमिका में लिख देना है, ठीक है। अब नेक्स्ट क्या लिखना, परिभाषा लिखना। परिभाषा कि अधिनियम है क्या, है ना। तो बताना है कि भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस यूनाइटेड किंगडम की संसद द्वारा पारित वह अधिनियम था जिसके अनुसार से ब्रिटेन शासित भारत को दो स्वतंत्र राष्ट्र भारत और पाकिस्तान में विभाजित किया गया। मीन्स यह अधिनियम एक ऐसा अधिनियम था जो यूनाइटेड किंगडम, किंगडम के संसद द्वारा पारित किया गया था, ठीक है। और जिसके अनुसार से ब्रिटेन शासित मतलब ब्रिटेन के गुलाम भारत को दो स्वतंत्र राष्ट्रों में बांट दिया गया था, भारत और पाकिस्तान, ठीक है। बताया जाता है कि इस अधिनियम को 18 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को शाही परिवार के सहमति मिली, ठीक है। और यह अधिनियम को जो है ना 18 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को जो है शाही परिवार की सहमति मिली, जिसके फलस्वरूप भारत को जो है 15 अगस्त और पाकिस्तान को जो है 14 अगस्त को अस्तित्व में आया, ठीक है। जिसके फलस्वरूप क्या हुआ कि भारत और पाकिस्तान को अलग अलग कर दिया गया था, ठीक है। तो भारत जो है 15 अगस्त को आज़ाद हुआ और पाकिस्तान जो है वो 14 अगस्त को आज़ाद हो गया था, ठीक है। तो इस प्रकार से वो परिभाषा में आपको लिख देना है, ठीक है। अब देखिए, अब यहाँ से शुरुआत होता है आपका भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम। अब हम लोग जानते हैं इसको विस्तार पूर्वक से कि भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम में क्या-क्या हुआ था, ठीक है। तो देखिए, बताया जाता है कि एटली का घोषणा पत्र, ये कब की बात है, द्वितीय विश्व युद्ध की बात है। जब द्वितीय विश्व युद्ध खत्म हुआ तो यहाँ की जनता क्या कर रही थी, विरोध कर रही थी अंग्रेजों के खिलाफ कि हमको क्या चाहिए, आज़ादी चाहिए, भारत छोड़ो आंदोलन, ये आंदोलन वो आंदोलन, मतलब आंदोलन पर उतर गई थी यहाँ की जनता, ठीक है। तो वहाँ के लोगों को लगने लगा, मीन्स ब्रिटिशियों को लगने लगा कि अब हमारा बस चलने वाला नहीं है, ठीक है। तब एटली ने घोषणा करता है, एटली जो है वो घोषणा करता है, घोषणा क्या करता है, मीन्स देखिए बताया जाता है कि 20 फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को ब्रिटिश प्रधानमंत्री क्लीमेंट एटली ने घोषणा किया कि 30 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत में ब्रिटिश शासन समाप्त हो जाएगा। मीन्स कहा गया है कि 20 फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को क्लीमेंट एटली ने यह घोषणा किया कि 30 जून को हम, 30 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को हम क्या कर देंगे, भारत को आज़ाद कर देंगे, भारत को क्या कर देंगे, आज़ाद कर देंगे। और इसके बाद जो है ना, इसके बाद यहाँ की सत्ता व्यवस्था जो है भारतीयों के हाथों में सौंप दिया जाएगा। मीन्स उनका सीधा कहना था कि हम क्या करेंगे, 30 जून को भारत को आज़ाद कर देंगे और यहाँ का सत्ता जो है ना भारतीयों के हाथों में सौंप देंगे कि वो क्या करें क्या ना करें हमको मतलब नहीं, हम यहाँ के सत्ता व्यवस्था को भारतीयों के हाथों में सौंप देंगे, ठीक है। वो कहते कौन, कौन कहे थे, क्लीमेंट एटली कहे थे, ठीक है। लेकिन इस घोषणा पर, ये घोषणा जब क्लीमेंट एटली ने दिया तो इस घोषणा पे जो है ना मुस्लिम लीग ने आंदोलन किया, ठीक है। इस, इस घोषणा पे जो है मुस्लिम लीग के जो लोग थे वो विरोध प्रकट किए और भारत के विभाजन का बात कहा। मीन्स उन्होंने सीधा कहा कि हिंदुओं के लिए अलग राष्ट्र कर दीजिए और मुसलमानों के लिए, मीन्स इस्लामों के लिए जो है ना अलग राष्ट्र कर दीजिए पाकिस्तान, ठीक है। उन्होंने सीधा भारत के विभाजन का मांग किया, किन्होंने, मुस्लिम संप्रदाय के लोगों ने, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट पॉइंट में बताया गया कि 3 जून उन्नीस सौ को भारतीय, ब्रिटिश सरकार ने फिर स्पष्ट किया कि 1946 में गठित संविधान सभा द्वारा बनाया गया संविधान उन क्षेत्रों में लागू नहीं होगा जो इसे स्वीकार नहीं करेंगे, ठीक है। अब 3 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को ब्रिटिश सरकार ने यह स्पष्ट किया, ठीक है, उन्होंने घोषणा किया कि 1946 में जो संविधान लागू हुआ था, संविधान सभा जो बनाया गया था ना, वो वो क्षेत्र में नहीं लागू होगा जो इसे स्वीकार नहीं करेंगे। जो मतलब जो इसको मानेंगे वहाँ पे स्वीकार मतलब वहाँ पे लागू होगा, और जो इसको नहीं मानेंगे, जो ये संविधान को नहीं मानेंगे वहाँ पे ये संविधान लागू नहीं होगा। ये किसने कहा, ब्रिटिश सरकार ने कहा, ठीक है। अब उसके आगे उसी दिन 3 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को, उसी दिन क्या हुआ, 3 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को वायसराय लॉर्ड माउंटबेटन ने विभाजन की योजना पेश की। उसी दिन क्या हुआ कि वायसराय लॉर्ड माउंटबेटन ने जो ना विभाजन का योजना पेश किया, भारत और पाकिस्तान के विभाजन का योजना पेश किया, जिसे माउंटबेटन योजना के नाम से जाना जाता है, जिसको क्या कहा जाता है, माउंटबेटन योजना के नाम से जाना जाता है, ठीक है।
इस योजना को कांग्रेस और मुस्लिम लीग ने स्वीकार कर लिया। इस योजना को जो है ना कांग्रेस ने भी स्वीकार कर लिया और मुस्लिम लीग के लोगों ने भी स्वीकार कर लिया, ठीक है। क्योंकि देखिए मुस्लिम लीग का मानना था ना कि हम लोगों को अलग राष्ट्र चाहिए, हम लोग को स्वतंत्र रहना, ठीक है, हम लोगों को भारत में रहना नहीं है, इसलिए मुस्लिम लीग के मतलब मुस्लिम संप्रदाय के जो लोग थे वो भारत के विभाजन का मांग किए थे, ठीक है। इस प्रकार भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम 1947 में बन करके उसे लागू कर दिया गया था, ठीक है। और इस प्रकार जो है भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम जो है ना उन्नीस सौ सैंतालीस में बना करके उसे लागू कर दिया गया था। तो ये जो है लागू हो गया आपका उन्नीस सौ सैंतालीस का भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम, ठीक है। अब देखिए, अब बताया जाता है कि भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ छियालीस, उन्नीस सौ सैंतालीस अधिनियम की विशेषताएं, ठीक है, कि भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम जो लाया गया था उन्नीस सौ सैंतालीस में, इसकी क्या-क्या विशेषताएं थी, है ना, इस अधिनियम की क्या-क्या विशेषताएं थी, ठीक है। तो देखिए बताया जाता है कि इसने भारत में ब्रिटिश राज समाप्त करके 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को इसे स्वतंत्र और संप्रभु राष्ट्र घोषित कर दिया, ठीक है। मीन्स इन्होंने क्या किया, ये एक ऐसा अधिनियम था जिसने भारत से ब्रिटिश राज तो खत्म कर दिया, लेकिन भारत को क्या कर दिया, दो टुकड़ों में बांट दिया, ठीक है। इसका एक ही फायदा हुआ कि भारत जो है ब्रिटिशों से आजाद हो गया, है ना। फिर दूसरा देखिए, दूसरा बताया गया है कि इसने भारत का विभाजन कर दो स्वतंत्र डोमिनियनों संप्रभु राष्ट्र भारत और पाकिस्तान का सृजन किया, जिन्हें ब्रिटिश राष्ट्रमंडल से अलग होने की स्वतंत्रता थी, ठीक है। इसने क्या किया, भारत को जो है, भारत को विभाजन करके इसको दो स्वतंत्र राष्ट्रों में बांट दिया गया, ठीक है, भारत और पाकिस्तान, जिन्हें ये कहा गया कि वो ब्रिटिश राष्ट्रमंडल में रह भी सकते हैं और नहीं भी रह सकते हैं, वो उनका मर्जी है, अगर रहना चाहे तो भी ठीक है, नहीं रहना चाहे तो भी ठीक है। फिर देखिए उसके आगे कि इसने वायसराय का पद समाप्त कर दिया। इसने जो है ना इस अधिनियम ने क्या किया, वायसराय का पद जो है ना वो समाप्त कर दिया। उसके स्थान पर जो है ना दोनों डोमिनियनों राज्यों में गवर्नर जनरल पद का सृजन किया, ठीक है। और इसके स्थान पर जो है दोनों डोमिनियन राज्य मतलब जो स्वतंत्र राष्ट्र थे, स्वतंत्र राज्य थे, वहां पे गवर्नर जनरल का पद सृजन किया गया, ठीक है, जिसकी नियुक्ति नए राष्ट्र के कैबिनेट के सिफारिश पर ब्रिटेन को करनी थी, ठीक है। जिसका नियुक्ति कौन करेगा, नए राष्ट्र के कैबिनेट की सिफारिश पर जो है ना ब्रिटेन करेगा। कौन करेगा, ब्रिटेन करेगा, ठीक है। इन पर ब्रिटेन की सरकार का कोई नियंत्रण नहीं होना था, ठीक है। और ये बताया गया था कि इस पर जो है ना ब्रिटेन का सरकार का कोई भी नियंत्रण नहीं रहेगा, किसी भी प्रकार का नियंत्रण नहीं रहेगा, ठीक है। फिर देखिए नेक्स्ट पॉइंट में बोला गया है कि इसने दोनों डोमिनियन राज्यों संविधान सभाओं को अपने देश का संविधान बनाने और उसके लिए किसी भी देश के संविधान को अपनाने की शक्ति दी है, ठीक है। इसमें बताया गया है कि दोनों राष्ट्र जो है, दोनों स्वतंत्र राष्ट्र जो है ना, वो कोई भी मतलब अपना संविधान बना सकते हैं, अपना संविधान बना सकते हैं और कोई भी देश से जो है ना संविधान को ले सकते हैं, ठीक है। यह शक्ति दोनों राष्ट्रों को दिया गया। और बताया गया कि सभाओं को यह भी शक्ति दिया गया था कि वे किसी भी ब्रिटिश कानून को समाप्त करने के लिए कानून बना सकती है, ठीक है। यहाँ तक कि उन्हें स्वतंत्र अधिनियम को भी निरस्त करने का अधिकार था, ठीक है। मीन्स ये भी बोला गया था कि वो ब्रिटिश सरकार के कोई भी नियम को जो है ना वो तोड़ सकती है, उसके साथ साथ जो स्वतंत्रता अधिनियम लागू किया गया था उसको भी क्या कर सकती है, हटा सकती है, ठीक है।
फिर देखिए, इसने 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारतीय रियासतों पर ब्रिटिश संप्रभुता की समाप्ति भी की, आ, समाप्ति की घोषणा किया, ठीक है। उसके साथ साथ इसमें क्या हुआ कि इसने 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से भारतीय रियासत पर ब्रिटिश संप्रभुता की समाप्ति की घोषणा किया, ठीक है। मतलब हमेशा हमेशा के लिए जो है ना ब्रिटिश लोगों का स्वामित्व जो है भारत से हट गया, ठीक है। इसके साथ ही आदिवासी क्षेत्र समझौते संबंधों पर ब्रिटिश हस्तक्षेप समाप्त हो गया, ठीक है। उसके साथ साथ यहाँ पे जितने भी क्षेत्र हैं, भारत के जितने भी क्षेत्र हैं, चाहे वो पाकिस्तान का क्षेत्र हो, ठीक है, उस पर कभी भी ब्रिटिश क्या करेगा, मतलब ब्रिटेन का जो कोई भी है, ठीक है, अंग्रेज जो है यहाँ पे हस्तक्षेप नहीं करेगा, ये बातों पे बताया गया वहाँ पे, ठीक है, ये बातों पे चर्चा किया गया। उसके बाद इसने भारतीय रियासतों को यह स्वतंत्रता दी कि वे चाहे तो भारत डोमिनियन या तो पाकिस्तान डोमिनियन के साथ मिल सकती है या तो स्वतंत्र रह सकती है, ठीक है। मीन्स देखिए इसने जो है ना यह अधिनियम जो है वो भारत और पाकिस्तान को ये स्वतंत्रता देता है कि आप चाहे तो दोनों मिलके रह सकते हैं, मीन्स भारत पाकिस्तान दोनों मिलके रह सकते हैं या तो स्वतंत्र भी रह सकते हैं, आपको जैसे रहने का मन है वैसे आप रह सकते हैं, यह अधिनियम के तहत में कहा गया था, ठीक है। यह अधिनियम का विशेषताओं है ये, ठीक है, विशेषताएं हैं। फिर देखिए आगे बताया गया कि इस अधिनियम ने नया संविधान बनाने तक का आ, तक प्रत्येक डोमिनियनों में शासन संचालित करने एवं भारत शासन अधिनियम 1935 के तहत उनकी प्रांतीय सभाओं में सरकार चलाने की व्यवस्था किया, ठीक है। मतलब देखिए ये अधिनियम के तहत ये कहा गया कि जब तक यहाँ पे नया संविधान नहीं बनता है, जब तक ये दोनों राष्ट्रों में नया संविधान नहीं बनता है तब तक 1935 के प्रांतीय सभाओं के अनुसार से यहाँ पे क्या किया जाएगा, सरकार चलाया जाएगा, ठीक है। ये किसने कहा था, उन्नीस सौ सैंतालीस का अधिनियम के तहत में ये कहा गया था। हालांकि दोनों डोमिनियन राज्यों को इस कानून में सुधार करने का अधिकार था, ठीक है। और ये भी बोला गया था कि दोनों राष्ट्र जो है ना तो क्या कर सकते हैं, इस कानून में सुधार भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और देखिए इसमें क्या हुआ कि 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस की मध्य रात्रि को भारत में ब्रिटिश शासन का अंत हो गया। और अंत में क्या हुआ कि 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस की मध्यरात्रि को क्या हो गया दोस्तों, भारत में ब्रिटिश शासन का अंत हो गया। मीन्स ब्रिटिश शासन हमेशा हमेशा के लिए यहाँ पे खत्म हो गया और समस्त शक्तियां जो है दो नए स्वतंत्र राष्ट्रों में बट के आ गई, ठीक है। मतलब भारत और पाकिस्तान बट गया, मीन्स भारत जो है दो भागों में बट गया, भारत और पाकिस्तान ये दोनों स्वतंत्र राष्ट्र हो गए, ठीक है। देखिए बताया गया है, उसके आगे बताया गया है कि लॉर्ड माउंटबेटन नए डोमिनियन भारत के प्रथम गवर्नर जनरल बने, ठीक है। और लॉर्ड माउंटबेटन जो है ना नए स्वतंत्र राष्ट्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल बने। उन्होंने जवाहरलाल नेहरू को भारत के पहले प्रधानमंत्री के रूप में शपथ दिलाया, ठीक है। और उन्होंने क्या किया कि भारत, भारत में जवाहरलाल नेहरू को प्रथम प्रधानमंत्री के रूप में शपथ दिलाया। किसने? लॉर्ड माउंटबेटन ने, ठीक है। कोई पूछेगा क्वेश्चन आपको कि ऐसे कौन से गवर्नर जनरल थे जिन्होंने जवाहरलाल नेहरू को भारत के प्रधानमंत्री के रूप में शपथ दिलाया था? किसने? लॉर्ड माउंटबेटन ने, ठीक है। आगे बताया गया है कि 1946 में बनी संविधान सभा को स्वतंत्र भारतीय डोमिनियन की संसद के रूप में स्वीकार कर लिया गया, ठीक है। अब उसके बाद जो है 1946 में जो संविधान सभा का निर्माण हुआ था उसको स्वतंत्र भारतीय डोमिनियन की संसद के रूप में स्वीकार कर लिया गया, ठीक है। मीन्स यहाँ तक आपका क्वेश्चन खत्म हुआ और मैं उम्मीद करता हूँ कि ये क्वेश्चन आपको समझ में भी आ गया होगा। अब क्या करना है, जैसे ही क्वेश्चन खत्म होता है ना तो आपको एकदम छोटा सा लैंग्वेज में क्या करना है, निष्कर्ष लिख देना जो आपको ऊपर में समझ में आया, ठीक है। तो जैसा कि मैंने आपको शॉर्ट स्टोरी समझा दिया था, आपको शॉर्ट स्टोरी से समझ में आ गया होगा कि इसमें क्या हुआ था, ठीक है। तो देखिए बताया जाता है निष्कर्ष में लिखना है कि उपरोक्त बातों से यह स्पष्ट होता है कि उन्नीस सौ सैंतालीस के भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम एक ऐसा अधिनियम रहा जिसने भारतीयों को अंग्रेजों के चंगुल से आजाद तो करवाया, परंतु भारत को दो नए स्वतंत्र राष्ट्रों में बांट दिया, हिंदुओं के लिए हिंदुस्तान और मुस्लिमों के लिए पाकिस्तान। मीन्स कहा गया है कि उपरोक्त बातों से यह स्पष्ट होता है, उपरोक्त बातों से यह पता चलता है ना कि उन्नीस सौ सैंतालीस का भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम एक ऐसा अधिनियम रहा ना दोस्तों जो भारतीयों को अंग्रेजों के चंगुल से तो आज़ाद कर दिया, लेकिन भारत को क्या कर दिया, ये दो भागों में बांट के रख दिया, है ना। भारत को दो अलग-अलग राष्ट्रों में बांट दिया, हिंदुओं के लिए हिंदुस्तान मीन्स भारत और मुसलमानों के लिए पाकिस्तान, ठीक है। मीन्स यही जो अधिनियम था उसके तहत जो है भारत दो भागों में बंट करके आ चुका था, हिंदुओं के लिए हिंदुस्तान और मुस्लिमों के लिए पाकिस्तान, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि ये क्वेश्चन जो आपको समझ में आ गया होगा और इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन होंगे तो मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगर आपको इसका PDF चाहिए होगा तो PDF के लिए Teligram group में ज्वाइन हो जाए, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। उसके साथ साथ और भी VVI question देखने के लिए आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं, वहाँ पर प्लेलिस्ट दिया रहेगा, चाहे वो कोर 13 का हो, कोर 14 का हो, डी एस सी 1 का हो, डी एस सी 3 का हो, ठीक है। मतलब सबका जो है ना आपको तैयारी करवाया जाएगा, वहाँ से आप लोग सारे क्वेश्चन देख सकते हैं, ठीक है। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।